नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Education India में। तो रक्षाबंधन का पर्व नजदीक आ चुका है। इस बार 22 अगस्त को पूरे भारत देश में रक्षाबंधन का त्योहार धूमधाम से मनाया जाएगा। इस दौरान बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधेगी, जहां बहनें अपने भाई की लंबी उम्र की कामना करेगी तो भाई बहनों को रक्षा का वचन देगा। तो ऐसे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि रक्षाबंधन के दिन राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या है और भद्रा और राहु काल का समय क्या है। तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहिए, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और आपके अपने चैनल Education India को सब्सक्राइब करें। साथ ही पास में दिख रहे घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको आगे भी आपके काम की हर अपडेट सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस साल रक्षाबंधन का पर्व 22 अगस्त को मनाया जाएगा। रक्षाबंधन पर बहनें अपने भाई की लंबी उम्र की कामना करते हुए भाई के हाथ में रक्षा सूत्र यानी राखी बांधेगी और इसलिए सुबह मुहूर्त देखकर ही राखी बांधनी चाहिए ताकि आपके साथ, आपके भाई के साथ, आपके परिवार के साथ किसी प्रकार की कोई अनहोनी न हो, आपके आने वाले भविष्य में किसी प्रकार की कोई बाधा न आए और आपका आने वाला भविष्य उज्जवल हो सके, मंगलमय हो सके। और इसलिए सुबह मुहूर्त देखकर ही राखी बांधनी चाहिए। और राहु काल व भद्रा काल भी होता है रक्षाबंधन के दिन, जिस वक्त आपको राखी नहीं बांधनी चाहिए। तो अभी आपको बताएंगे कि आपको राखी कब बांधनी है, राहु काल और भद्रा का टाइम क्या है। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को देखिए। तो सबसे पहले भद्रा की बात करते हैं, जहां भद्रा प्रातः छह बजकर पंद्रह मिनट पर समाप्त हो जाएगा। और राहु काल की बात करते हैं, जहां राहु काल शाम की पांच बजकर सोलह मिनट से शुरू होगा और छह बजे तक रहेगा। इस दौरान भी आपको राखी नहीं बांधनी है। अब दोस्तों आपको राखी कब बांधनी है, तो छह बजकर पंद्रह मिनट के बाद आप कभी भी राखी बांध सकती है और शाम की पांच बजकर सोलह मिनट से पहले आप राखी बांध सकती है। उसके बाद में शाम को छह बजे के बाद रात्रि के नौ बजे तक आप राखी बांध पाएंगे अपने भाई के कलाई पर। हालांकि दोस्तों राखी बांधने का मुहूर्त तो दिन भर है, लेकिन स्थिर लगन में राखी बांधना और भी शुभ रहता है। अब स्थिर लगन के भी तीन मुहूर्त है जो कि काफी अच्छे हैं, शुभ और अति उत्तम है। तो राखी बांधने के शुभ मुहूर्त यानी स्थिर लगन के मुहूर्त की बात करें तो पहला मुहूर्त है प्रातः छह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सात बजकर इक्यावन मिनट तक। और दोस्तों ये स्थिर लगन का अति उत्तम मुहूर्त है। इसके बाद में दोपहर का मुहूर्त है जो कि सबसे उचित और अति उत्तम मुहूर्त है, और वह है मुहूर्त दोपहर की 12 बजे से लेकर दोपहर की दो बजकर पैंतालीस मिनट तक। इसके बाद में शाम को एक और मुहूर्त है जो कि छह बजकर इकतीस मिनट से लेकर सात बजकर उनसाठ मिनट तक। और दोस्तों ये तीन मुहूर्त जो कि इस तरह लगन के मुहूर्त और इन तीन मुहूर्त में आप भाई की कलाई पर राखी बांधेगी तो आपका आने वाला भविष्य खुशहाल होगा, उज्जवल होगा और आपका आने वाला भविष्य पूरी तरह से मंगलमय रहेगा। किसी प्रकार की आपके आने वाले कल में बाधा नहीं आएगी। तो दोस्तों इस प्रकार अभी हमने आपको रक्षाबंधन का सुबह मुहूर्त बता दिया, इसी के साथ ही भद्रा और राहुकाल का टाइम भी बता दिया है।
तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करने के साथ ही इतना शेयर करें ताकि ये जानकारी आपके भाइयों बहनों को भी मिल जाए। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।